जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं और एंटरटेनिंग लगते हैं, तो आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। इस चैनल की मेंबरशिप के लिए इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और इसके साथ साथ आप एक और तरीके से अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, वो है इसके पेट्रॉन बन करके। इस पेट्रॉन का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के पेट्रॉन बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। मुसलमानों को देखते ही इस नए भारत में कुछ नफरती लोगों की लार टपकने लगती है, क्योंकि इंडियन मुसलमानों को देशद्रोही कह करके मौजूदा सियासी हालात में मलाई खाने को मिल सकती है। ये तमाम लालची लोगों के दिमाग के हर कोने और नस में भर दिया गया है। कल तक मौसी और खाला की बातें करने वाले एक कवि साहिब जो अब अपना विश्वास खो चुके हैं, वो भी अब इंडियन मुसलमानों को देशभक्ति साबित करने के लिए तमाशा कर रहे हैं। जब मुल्क की आवाम को उनकी कविताओं में दिलचस्पी नहीं रही और उनके शोज ठीक से नहीं चल रहे हैं, तो उन्होंने भी हिंदू मुसलमान के भाईचारे वाले राग को छेड़ दिया है। क्योंकि नए भारत में एक परसेप्शन ये बन चुका है कि मुसलमानों को निशाने पर लो तो तुम्हारी नैया पार हो जाएगी। तो विश्वास खो चुके कवि महोदय को बता दूं कि ये भ्रम मनोज मुंतशिर को भी हुआ था, जिसकी माफी वो आज तक मांगता फिर रहा है। खैर, कवि महोदय पर अभी वापस लौटेंगे, लेकिन उससे पहले मुसलमानों को देखते ही इस नए भारत में कुछ नफरती लोगों की लार टपकने लगती है, इस पर एक और नजर डाल लेते हैं। तो दोस्तों, इन तस्वीरों को देखें। हवालात में बंद इस शख्स का नाम है ज़ैनुद्दीन। और ज़ैनुद्दीन पर इल्जाम क्या है? उस पर इल्जाम है कि उसने अपनी बाइक से एक चूहा मारा था। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। शायद इसके बाद अब चूहा मार दवा बेचने वालों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। दरअसल noida police ने बिरयानी की होटल चलाने वाले ज़ैनुद्दीन को चूहा मारने के जुर्म में गिरफ्तार करके शांति भंग करने की धारा लगाकर जेल भेज दिया है।
कहा जा सकता है कि पुलिस को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, क्योंकि एक चूहे के कातिल को गिरफ्तार उसने जो कर लिया है। अब ये बात अलग है कि इंसानों को कत्ल करने वालों की गिरफ्तारी के लिए तमाम विक्टिम्स को लंबा प्रोटेस्ट करना पड़ता है, तब जाकर महीनों बाद कोई इंसानी कातिल गिरफ्तार हो पाता है। noida police को चाहिए कि बाजारों में बिक रही चूहे मारने की दवाइयों पर भी रोक लगवाए और उसको बेचने वाले तमाम कारोबारियों पर एनएसए के तहत कार्रवाई करे। जिनके घरों में चूहे होते हैं वो उन्हें खत्म करने के लिए चूहेदान तक रखते हैं और चूहे को पकड़कर मार डालते हैं। उन्हें भी अब समझ लेना चाहिए कि आप चूहे पकड़कर अपने लोकल पुलिस के हवाले कर दे, चूहे की हत्या ना करें, क्योंकि ऐसा करने पर शांति भंग हो सकती है। तो दोस्तों, नए भारत में माननीय चूहे का मर्डर हुआ है। कातिल को पुलिस ने गिरफ्तार करके जेल के पीछे भेज दिया है, लेकिन आप सभी को चूहे के घर वालों के लिए मुआवजा और नौकरी की मांग करनी चाहिए, ताकि चूहे की विडो वाइफ यानी विधवा इस महंगाई के दौर में खुद का ख्याल रखते हुए अपना घर चला सके। और चूहे को जब तक इंसाफ ना मिले तब तक सोशल मीडिया पर इसको लेकर कैंपेन चलाते रहिएगा। चूहे के लिए इंसाफ की मांग करते हुए जंतर मंतर पर भी प्रोटेस्ट होना चाहिए, क्योंकि किसानों को अपनी गाड़ी से कुचलना छोटा मोटा क्राइम हो सकता है, लेकिन भाई साहब चूहे की हत्या कोई मामूली क्राइम तो है नहीं। वैसे दोस्तों, हकीकत में ये दुनिया का सबसे अनोखा केस होगा। चूहे को कुचलने के इल्जाम में एक बेरहम मुसलमान शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है, फिर पूरी दुनिया में अपनी फजीहत कराने के बाद यू टर्न ले लिया गया है। जी हां दोस्तों, अब noida police ने चूहे से जुड़ी गिरफ्तारी पर यू टर्न लेकर के ज़ैनुद्दीन की गिरफ्तारी को कस्टमर से लेन देन पर हुए झगड़े से जोड़ दिया है। noida police ने पहले तो चूहे की वीडियो ट्वीट करने वाले अकाउंट के कमेंट बॉक्स में धारा भी बताई थी कि एक सौ इक्यावन यानी 151 जो शांति भंग की धारा होती है उसमें उसे गिरफ्तार किया गया है। लेकिन जब चूहे पर पुलिस वाले चारों तरफ से घिरे तो गिरफ्तारी को झगड़े से जोड़ दिया गया। अब सवाल ये उठता है कि पुलिस उस शख्स का नाम भी बताए जिससे ज़ैनुद्दीन का झगड़ा हुआ था और उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। खैर दोस्तों, noida police ने पहले तो ज़ैनुद्दीन को चूहे की हत्या के इल्जाम में गिरफ्तार करके बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया था, लेकिन फिर शाम होते होते पुलिस ने कह दिया कि उसने उसे चूहे से जुड़े मामले में नहीं बल्कि आपसी झगड़े के मामले में 151 के तहत गिरफ्तार किया है। लेकिन अब पुलिस ने 151 के तहत करी गई कार्रवाई को भी गलत मान लिया है।
एक ही मामले में एक ही दिन में noida police ने तीन यू टर्न ले लिए हैं। खैर, एक बार फिर देख लें नए भारत में अमन की खूबसूरती। कॉन्स्टिट्यूशनल यानी संवैधानिक हवालात में बंद इस मुसलमान शख्स जैनुद्दीन को, जिस पर संवैधानिक पुलिस ने एक चूहे के कत्ल का इल्जाम लगाया है या पहले लगाया था। खैर, संविधान और संवैधानिक से याद आए एक कवि महोदय, जिन्हें शायद अब लोकसभा का टिकट चाहिए है, इसीलिए अपनी सरहद से बाहर की बात कर रहे हैं। जी हां दोस्तों, kumar vishwas साहब, उनकी ही बात कर रही हूं मैं, जो पहले ही अपना विश्वास खो चुके हैं अवाम की नजर में। लेकिन चलिए आपको उस कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ने की सलाह दे देती हूं जो हर मजहब के शख्स को अपने मजहब का पालन करने, अपने धर्म का पालन करने और उसकी पब्लिसिटी यानी प्रचार प्रसार करने का हक देता है, रिलीजियस किताबों को पढ़ने और उस पर अमल करने का हक देता है। खैर दोस्तों, सियासी तमाशा ये है कि कवि महोदय को शायद किसी पॉलिटिकल पार्टी ने कोई ऑप्शन दे दिया होगा, इसी के चलते वो मुस्लिम कम्युनिटी से ऑप्शन वाले बेतुकेपन वाले सवाल कर रहे हैं। मुस्लिम वर्ड का इस्तेमाल होते ही इनकी भी पेट में मरोड़े होने लगी हैं। दरअसल दोस्तों, सियासी तमाशा यह है कि सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने दो दिन पहले खुफिया एजेंसियों में टॉप पोजीशंस पर मुसलमान ऑफिसर्स के ना होने की रिपोर्ट को शेयर करते हुए सवाल उठाए थे। तो आपको बता दूं कि ओवैसी साहब ने ट्वीट करके लिखा था कि दशकों बाद पहली बार इंटेलिजेंस ब्यूरो के टॉप रैंक में कोई भी मुस्लिम ऑफिसर नहीं होगा। ये उस डाउट यानी शक की झलक है जिससे bjp मुसलमानों को देखती है। आईबी और रॉ एक्सक्लूसिव मेजॉरिटेरियन इंस्टीट्यूशंस बन गए हैं। आप लगातार मुसलमानों से उनकी वफादारी का सबूत मांगते हैं, लेकिन कभी उन्हें अपने बराबर नागरिक के तौर पर कबूल नहीं करते हैं। दोस्तों, ओवैसी का ये ट्वीट सोशल मीडिया पर काफी चर्चा में रहा। इसके बाद कवि kumar vishwas साहब ने इस पर रिएक्ट करते हुए लिखा कि वकील साहब, आपकी हर बात सर आंखों पर, बस जरा इतनी सी जहमत करें कि ये दो बहुत जरूरी बातें आप भी एक बार खुलेआम बोल भर दें। बोलिए, अगर इस्लाम और भारत में से एक को चुनने का मौका होगा तो मैं इस्लाम छोड़कर भारत चुनूंगा। अगर कुरान शरीफ और कॉन्स्टिट्यूशन में एक को चुनने का मौका होगा तो मैं कॉन्स्टिट्यूशन चुनूंगा। kumar vishwas ने ओवैसी से कहा, आपके वीडियो बयान के सदियों से इंतजार में एक भारतीय सनातनी।
अब दोस्तों, इस ट्वीट के आने के बाद ओवैसी ने ट्विटर पर फिर इस मुद्दे पर लिखा कि भारत के जासूसी और इंटेलिजेंस एजेंसियों में मुस्लिम ऑफिसर्स की कमी वाले मेरे ट्वीट पर लोगों ने बहुत सारे सवाल उठाए हैं। मुसलमानों से पूछा जाता है कि मजहब और मुल्क के बीच में किसे चुना जाएगा। पता नहीं कितने लोग देश की सिक्योरिटी का सौदा करते हुए पकड़े जाते हैं। आईएसआई औरतें फेक अकाउंट्स बनाकर उन्हें फंसा लेती हैं। धर्म की बात तो दूर, क्या कोई इनसे पूछेगा कि ये अपने हवस और देश के बीच किसे चुनते हैं? दरअसल हकीकत यह है कि अंदर का जहर चूम लिया, धुल के आ गए। कितने शरीफ लोग थे, सब खुल के आ गए। kumar vishwas का सवाल निहायती बेवकूफी भरा हुआ था। कवि महोदय से सवाल पूछा जाना चाहिए कि मां और बाप में से अगर एक को चुनने का मौका मिले तो किसे चुनोगे? शायद इनके पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं होगा। दरअसल बेचारे सियासत यानी राजनीति में कुछ बड़ा फायदा ना मिल पाने के चलते काफी फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं, इसीलिए इस तरह की बचकानी हरकतें और बातें कर रहे हैं। रही बात इंडियन मुसलमानों की, तो भैया ना उनसे इस्लाम को अलग किया जा सकता है और ना ही भारत को, और ना ही मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन को अलग किया जा सकता है, ना ही कुरान को। खैर, राज्यसभा के लालची लोग इस बात को नहीं समझेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन जहां देश के हर सिटीजन को एक बराबरी का मौका देने का हक देता है, वहां पर अगर खुफिया एजेंसियों में एक पूरी कम्युनिटी ही हाई लेवल पोस्ट से गायब हो जाएगी तो सवाल तो जरूर ही उठेंगे ना। कुछ अरसा पहले एक रिपोर्ट आई थी जिसमें पुलिस में मुसलमानों की हिस्सेदारी का डेटा इकट्ठा किया गया था। भारत के सभी स्टेट्स की 15 लाख पुलिस फोर्स में से जम्मू कश्मीर के 44,457 मुस्लिम पुलिस वालों को अगर अलग कर दें तो सिर्फ 64,805 यानी 4.31% मुसलमान ही पुलिस डिपार्टमेंट में है। मतलब मुसलमानों की पुलिस में ना के बराबर हिस्सेदारी है। दरअसल इनके जैसे तमाम लोगों के दिमाग के हर कोने और नस में मुसलमानों को लेकर नफरत भर दिया गया है, इसीलिए मुसलमानों को भारतीय मानते ही इनके पेट में मरोड़ें शुरू हो जाती हैं। आजादी के आंदोलन में इनके जैसे लोग होते तो फ्रीडम स्ट्रगल कभी हो ही नहीं पाती। भारत के कॉन्स्टिट्यूशन ने ही सबको बराबरी का हक और मौका देने की बात करी है, तो देश का हर नागरिक ये बात पूछेगा कि आखिर क्या वजह है कि आईबी के टॉप पोजीशन पर कोई मुसलमान नहीं है।
मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे हर आने वाले वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं, इंफॉर्मेटिव लगते हैं, तो आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। इस चैनल की मेंबरशिप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और एक तरीके से और आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, वो है इसके पेट्रॉन बन करके। उस पेट्रॉन का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रही हूं, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।